इस वीडियो में सीखेंगे कि कैसे IRCTC के वेबसाइट में बुकिंग किया गया टिकट का प्रिंट आउट निकालते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले तो आपको गूगल पे आ जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है IRCTC, एंटर कर दूंगा। एंटर करने के बाद यहाँ पर पहला वेबसाइट है I R C T C dot co dot in, यहाँ पर मैं इसे क्लिक करता हूँ। सो गाइस सबसे पहले तो यहाँ पर मैं लॉगिन कर लेता हूँ। ओके गाइस, यहाँ पर मैं लॉगिन हो गया हूँ अपने अकाउंट पर। तो हम यहाँ पर जाते हैं माई अकाउंट के ऊपर, माई ट्रांजैक्शन, इसके बाद बुकड टिकट हिस्ट्री। ठीक है, यहाँ पर मैंने एक टिकट को चूज करूँगा जो कि मैंने पास्ट में बुक करा था। मान लीजिए मैं ये टिकट को प्रिंट आउट करवाना चाहता हूँ, ये मेरा पुराना टिकट है, यहाँ पर मैंने इसे क्लिक करा। सो इस टिकट को प्रिंट करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है, जो कि पीएनआर के बगल में एक प्रिंटर का ऑप्शन है। आपको यहाँ पर उसे जैसे क्लिक करेंगे टिकट का जो पीडीएफ फॉर्म है वो डाउनलोड होकर आ जाएगा। वो टिकट आप अपने मोबाइल में सेव करके रखिए। जर्नी के टाइम अगर आपको टीटी मांगेगा टिकट तो आप वो पीडीएफ फॉर्म शो कर सकते हैं। सो गाइस, अभी हम सीखेंगे कि कैसे पीएनआर का जो स्टेटस है कैसे चेक करते हैं। तो सिंपली आपको किसी भी वेब ब्राउजर पे आ जाना है। तो सिंपली मैं यहाँ पर गूगल डॉट कॉम पे आ जाता हूँ और यहाँ पर हम सर्च बार में टाइप करेंगे पी एन आर स्टेटस। ठीक है, सिंपली एंटर कर देते हैं और यहाँ पर जो पहला वेबसाइट आ गया Indian railway dot G O V dot in का, तो यहाँ पर मैं इसे क्लिक कर देता हूँ पी एन आर इंक्वायरी के ऊपर। ओके गाइस, देखिए यहाँ पर P N R status inquiry का पेज ओपन हो चुका है। तो सिंपली आपको यहाँ पर अपना पी एन आर नंबर को एंटर कर देना है। पी एन आर नंबर आप कहाँ से लाएंगे, आप अपने जो टिकट है वहाँ पर आ, होगा पी एन आर नंबर। तो सिंपली आपको यहाँ पर एंटर करके सबमिट कर देना है। सबमिट कर देने के बाद आपका पी एन आर का स्टेटस वहाँ पर शो हो जाएगा कि आपका सीट कन्फर्म हुआ है या नहीं, आर ए सी लगा या वेटिंग लिस्ट में है, सब कुछ डिटेल वहाँ पर आ जाएगा।